हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Home Entertainment पे। आज हम अपने वीडियो में आपको बताएँगे पके हुए बेर की मीठी चटनी बनाने के बारे में। पके हुए बेर की मीठी चटनी बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिए हैं छः बेर मीडियम साइज़ के। अब इसे हम बारीक कट कर लेंगे। पके हुए बेर को बारीक हमने कट कर लिया है और उसके बीज को अलग कर दिया है। चलिए इसकी चटनी बना के आपको दिखाते हैं। इसे हम डाल देंगे मिक्सी के जार में। पके हुए बेर को हमने मिक्सी के जार में डाल दिया है बारीक कटने, कट करने के बाद। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, लगभग दो पिंच। इसके बाद में हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। इसकी मात्रा भी हम लगभग दो से तीन पिंच ही रखेंगे क्योंकि ये मीठी चटनी है। और अब हम डालेंगे शक्कर। स्वादानुसार शक्कर डालेंगे, लेकिन हमने इसमें लगभग दो चम्मच ऐड करना है। अब दो से तीन चम्मच मीडियम साइज़ की चम्मच से इसमें पानी डाल देंगे ताकि बारीक पिसे और समय भी बचे। चलिए इसे ग्राइंड करके आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, तैयार है हमारी पके हुए बेर की मीठी चटनी। चलिए इसे निकाल के आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, तैयार है हमारी मीठे बेर की, पके हुए बेर की मीठी चटनी। आप भी इस तरह से बनाकर ज़रूर खाइएगा। हमारे जो वीडियो होते हैं बहुत ही कम समय में हो बनाते हैं हम। हम कोशिश करते हैं कि आपका समय बचे और आपका काम भी हो जाए। तो सारे वीडियो हमारे बहुत ही छोटे होते हैं, लेकिन पॉइंट टू पॉइंट हम आपको बताते हैं तो आपको सीखने में आसानी रहती है। अगर आपको हमारी रेसिपी, हमारा तरीका पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much for watching my video. Bye bye.